मुझे लड़की भीगी भागी सी तो की राख मुझे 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 रसावन सुलज पुडिया जौन्दा महीन तो पसो रपट जाएं को हमें न उठाईयो आज भितर मुझे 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 मंगर है तेज़ कर लिए तो लुट साब प्रस्भाश्य ने को सब्सक्राइब यह सर वैसे थे फागन दा आगाज है ना मार्च अंग्रेजी मीना मार्च पंजाबी जिड़ा है फागन और यह एंड तक चलेगा तो फिर आजेगा चेंथ पंजाबी हो जेगा चेंथ और वो ह जाएगा अपरल हो जाएगा बिलकुँ तो तो ए गॉनल साब इसमें बड़े बड़े वो सौंग बड़े अच्छे बने हैं इस फिल्म का तो सबसे बड़ा मौसूल बारश नी है और कोई भी एक नापता कि कोई भी फिल्म बारश के गाने के बगार पर नहीं होती है कोई कोई और अगर फिल्म में तो मौसम ना भी हो तो बारश हो जाती है किन में लाई का लगा प्रेज़ की मैं कसरी आजा सजना है हाँ यह वजाहत अत्रे और इसमें मुझे शक था कि यह वह भी है मासरबूल्ला भी इसमें नदर आ रहे हैं और वो पिताफों सा भी नदर आ र वो विलिजर भी वो है सिल्सला बैगरोंड तो अरे जी फसला के लिए हैं नेड़े हैं इस ते विच फसला नेड़िया ने तो कि आह मौसम ते वे आशकाना हां गंदम दी आमद होंदी इस ते चालके-लकी जड़ी ने उपर उठना शुरू होंदी हैं जड़ी जड़ी अचा इसमें जो इजर और उदर इरोईन भीगते रही हैं वो आप ये देखें कि यहां अंजवन भीगी हुई आसी का है आसी किने में लाई का रहे बदला पीज़े की मैं कर लिया आजा सजना है और फिर वो मतोबाला याद की हुए एक लड़की भीगी भागी सी सोई आँखों से जागी है और मतोबाला भी जब भीगी है तो बहुत प्यारी लगी गुलजार नहीं है बड़ा इस्नमाल की बारश का हाँ गुलजार बारश से पूरा इस्तफादा किया और अचा बंबई की जो बारशे है वो मशूर है जून और जलाई में ऐसी खौफरा बारशे होती है मौनसुम की और अचानक होती है अच्छा विले सारा विले और कई दफ़ा बंबई में सलाब भी आ जाता है और मैं तो फिर जो ना वो भीगे हुए घर देखे हैं दिलीद कुमार साब का घर बीगा हुआ है वो कुशोर कुमार साब का महमद रफी साब का व ऐसे देखे हो फिर घर विले बिगा होगा और मंबई में बड़ा एक रॉमेंटिक हो जाती है मंबई कि जावेद एक्टर शवान आजमी के जो फ्लैट है उसके बार एक लिखने तो समंदर और वह उसके बार दो मैंडित भार घर एक बार्णार के कुश्वार साब के बना रहे हैं जो जावेद अख्तर का जो फ्लैट है वो ऐसा मज़े का है कि बाहर से आप जब आते हैं तो लिफ्ट में भी आपको जाना पड़ते हैं लेकिन अब जब आप वहां जाते हैं तो उनका जो ट्राइंग रूम है वो शीशा गलास लगा हुआ तो बिल्कुल वो सम जो और एक वहां जो है सैंड सैंड के साथ एक हालिडियन होटैल है उसकी जो लबी है वह बहुत बड़ी लबी है और वहां एक आखे समंदर की लहने आखे तकराती भी हैं जो गलास है तो वहां सामने चौक के पार इस तरफ उनका घर है अमिता बचल जलसा और पीचे लिए दर्मिंदर के गहरे है और इस तरफ थोड़ा मन्नत हैman मैं बारिश की फिल्म और आपको गाने याद कर आना चाएथा था टिप टिप बरसा पानी पानी ने आगे लगाई पानी ने आग लगा लगा है यहीं पानी ने आग लगा। अर भुषूरती देखो कि और चीज पानी आगे जड़ी है और वही और आगे जड़ी है उद्र सार इस तानों लगी करी एर रहानी आगे अच्छा यह बतलो में तक कही दफ़ा लगी आगे गले बिलते हैं जब आपस में दो बिच्ड़े हुए इसा थी अधर में बेस आरब को बड़ी तकलीफ होती है अच्छा एक गाना जो है वो बड़ा अच्छा मुहमद ली अली बाई और बिंदिया कुछ देर तो बुग जा अब अब फिल्म नहीं मुझे जाद है कि यह नूर जहांस है वाले इस फिलिंग और यह मेरा खाले कुछ देर तो रुप जाओ कमाल आइमद साब है तो बड़ा उन्होंने नूर जहां वो फिलिंग्स की गोईया थी और प्लेबैक बहुत बड़ी थी और बड़ी अच्छा सुने वाले होते थे फिलिंग्स होती थी लेकां आज के जो गाने है इसमे लोगे के ना आज की बारश के गाने आए अस्तार फिल्ला आज जो पारसां ने चिकल कर देंगा गाने भी चिकल कर देंगा अच्छा एक गाना था है वो अन्जमन साहिबा हमारी प्राइड तो वो जब भीगती थी तो लगता था कि पूरा एक सूबा भीगा हो था वो बड़ी प्यारी लगती थी उन पेग दाना था हमश्रफ साथ का हमश्रफ साथ का कुडियो साउन्दा महीना तोबा तोबा बड़ा पेई दानान दे आए हाए हाए और दर्बारी कानडा इसका नाम था शुरू में और ये शेहू ये अपने शजादा शेहू जो दलीब कुमार साभ ने किया और सेललाइट पे जब शेहू का नाम आता है तो दलीब साभ याद आते हैं सामने आ जाते हैं तो खैर दर्बारी में बारश का गाना मेग में बनता ह है इस तरह मेग मनार में तो उन्हों ने दर्बारी में बना और ऐसा वो लगा है और उसमें जो सितार के पीसी जो वो कोरियोग्राफी करवाई है हमीर उसमें आरफा सदीकी भी चोटी सी प्यारी सी वो भी उसमें है और वडेरा दाउद बट की और उसमें उस गाने में वो एंट्री हो रही है बाबर की नेगेटिव करेक्टर विलन अब दाउद बाट साब कभी देख रहे तो वो उनका नाम वडेरा के साथ जड़ा हुआ है व बना प्लेस को कर रहे हैं वो बिलकुल आप ठीक कह रहे हैं अच्छा इसी तरह शंकर जैकिशन ने बिनाया मुरे अंगला के जाबालवा आशा रोसले मुरे अंगला के जाबालवा और वो भी और फिर रेखा अदा करा रेखा भीगी हुई बहुत साड़ी में साड़ी में चूड़ी पजामे में बूंदे नहीं सितारे चपके है आसमा से है जी और इतनी प्यारी देखा जो है वो दो आच्छा डबल एक्शन ब्राइट हो जाती थी और वो बूंदे नहीं सितारे अलपी और वनोद महरा साथ और रेखा रेखा जी के बारे में मैं कहता हूँ कि कुटा सा था तो हमने अपने बेडरूम में मैं और मेरे भाई ने डाक्टर तयीव ने प्रेखा की तस्वीर लगाई होती थी और इसी में ना बार्षों के अवाले से मुझे अपना एक शेर याद आया है कि लेकी और बारश और पूछ पूछ प्लीज वो बच्पन वो बारशें भीगे बदन अपने वो मौसम रूट कर ऐसे गये अब तक नहीं आए वाँ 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 वा वाँ बाँ बुद्झा बू Almost अच्छा ख्याल बहुत बेतरी इसमें बदन दूसरों के बदन निदे होने चाहिए सुने हैं हाँ होते नुशए दूसा तो शाम के बाद तो मैंने कहा शाली ये ये इसमें तो अंदेशा है लौट आए ला किसी आपको ये नहीं कहना चाहिए था लौट आएगा किसी रोज वो हवारा में जा उन्हें किया बच्पन दशेर है ते बस हैंजी बरकत पहा गी अला ने पहा दिती ते बस ठीक है फिर हो दे विच्चे है थोड़ी है कि हुण मैं कारलमा ये तो ऐसे ही होना चाहिए था जैसे आपके तो ये इस तरह से होता है कि ये बदल और रेट के गिरॉंदे और ये सारा बड़ाई आप ने नाज़त कर बड़ी बेहतरीम कैफियात मियान की है तो चले आज के विलॉब में इतन